हे गाइस, जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि यूपी बोर्ड ने अपना टाइम टेबल जारी कर दिया है। तो चलिए आज मैं बताता हूँ क्लास 12 का कि कौन-कौन से कौन दिन पेपर होगा, ठीक। मैंने क्लास 12 का जो टाइम टेबल है उसको शॉर्ट में लिख दिया है, ठीक। अगर आप लोग चाहें तो इस यूपी बोर्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, वहां से भी आप देख सकते हैं अगर आपको यकीन नहीं होता, ठीक। और ये इसको फेक मत समझिएगा, ठीक। ये टाइम टेबल जो है आपका जो पहला पेपर होगा वो 24 अप्रैल से शुरू होगा और 12 मई को ख़त्म हो जाएगा, ठीक। और उसके बाद यहाँ पर जो इंटरमीडिएट का जो यानी बोर्ड एग्जाम होगा वो 2 बजे से शुरू होगा और शाम को पाँच बज के पंद्रह मिनट पर आपको छोड़ दिया जाएगा, ठीक। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन से कौन दिन पेपर है, ठीक। तो देखो यहाँ पर जो है, यहाँ पर सबसे पहले 24 अप्रैल को जो है वो आपका होगा हिंदी का, और जो सामान्य हिंदी पढ़ते हैं सामान्य हिंदी देंगे, ठीक। और उसके बाद है 28 अप्रैल, 28 अप्रैल को जो है वो गृह विज्ञान है, जो गृह विज्ञान पढ़ते हैं उनका पेपर है, ठीक। उसके बाद 1 मई को है आपका अंग्रेजी का पेपर, ठीक। उसके बाद 4 मई को आपका होगा केमिस्ट्री का पेपर, और जो इतिहास पढ़ते हैं उनका इतिहास होगा, और जो केमिस्ट्री पढ़ते हैं उनका केमिस्ट्री होगा, ठीक। और उसके बाद है 6 मई, ठीक। तो 6 मई को होगा जीव विज्ञान का पेपर, और जो गणित पढ़ते हैं उनका गणित का होगा, ठीक। और उसके बाद है 8 मई, ठीक। 8 मई को जो होगा वो भौतिक विज्ञान का होगा और अर्थशास्त्र होगा, ठीक। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि तो 8 ही मई है, ठीक, 12 मई तक होगा, ठीक। और, और भी पेपर हैं, आप मैं जो यूपी बोर्ड का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दूंगा, आप वहां से पूरा टाइम टेबल देख सकते हैं। मैंने शॉर्ट में बस आपके जो 5-6 विषय हैं इन्हीं को मेन मेन जो हैं उन्हीं को लिख दिया है, ठीक। और उसके बाद जिनका और अलग से जो पढ़ रहे हों, ठीक, तो वो अपना अपना सब्जेक्ट देख लें और अपना अपना टाइम देख लें, उसी टाइम से जाना, ठीक। तो यहाँ पर जो क्लास 12 के जो मेन मेन सब्जेक्ट थे वो मैंने आपको बता दिए कि कौन से कौन दिन होंगे, ठीक। तो शॉर्ट में अगर मैं आपको बता दूं तो 24 अप्रैल को जो होगा वो हिंदी का होगा, और उसके बाद 1 मई को अंग्रेजी का होगा, और 4 मई को केमिस्ट्री होगा, और 6 मई को आपका होगा जीव विज्ञान और गणित का होगा, ठीक। उसके बाद 8 मई को फिजिक्स होगा, फिर उसके बाद आप लोगों का पेपर ख़त्म हो जाएगा, ठीक, क्योंकि 5 ही सब्जेक्ट होते हैं इंटर में। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि कौन से दिन आपका पेपर है, ठीक। तो चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। So thanks for watching and see you again in next video.